सभी छात्रों को नमस्कार। आज हम आरबीएस डिग्री कॉलेज मेजा खास में जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो है आपको सॉइल साइंस सब्जेक्ट के विषय में जो है हम आपको अध्ययन कराएंगे, जो कि आप लोगों को छात्रों जो है आरबीएस डिग्री कॉलेज मेजा खास के यूट्यूब चैनल पे जो है सब्सक्राइब करके जो है आप अपने अध्ययन को बहुत अच्छे तरीके से उसे आप स्टडी कर सकते हैं। जो कि छात्रों हम आपको पिछले लेक्चर में ये हमने बताया था जो है कि सॉइल प्रोफाइल और सॉइल कंपोनेंट्स के विषय में हमने आपको अध्ययन कराया था, जो कि आज हम आपको उसके आगे का जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हम आज आपको नया टॉपिक लेकर आए हैं, जो हम इस स्क्रीन पे हम आपको बताने चल रहे हैं। जो टॉपिक है हमारा जो है वो है soil physiological properties, soil texture और structure, soil density and porosity soil और सॉइल कलर्स। ये जो है हमारा आपका आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है ये नया टॉपिक हम आपको इस स्क्रीन पे, ये इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हम आपको लेकर आए हैं, जो आज हम इसके विषय में हम लोग अध्ययन करेंगे। चलिए हम आपको बताते हैं कि मृदा के भौतिक गुण, मृदा के भौतिक गुण, सॉइल फिजियोलॉजिकल प्रॉपर्टीज, मृदा के भौतिक गुण क्या हैं वो हम आपको बताने चल रहे हैं। मृदा एक अकार्बनिक कणों, विच्छेदित कार्बनिक पदार्थों, वायु एवं जल का एक मिश्रण है। मृदा के भौतिक गुण मृदा के उपयोग तथा पादप वृद्धि के प्रति इकाई व्यवहार को प्रभावित करता है। जो कि छात्रों अगर किसी भी मृदा के जो भौतिक गुण होते हैं वो कई तत्वों, कई प्रोफाइल, कई पोषक तत्वों के अकॉर्डिंग मिश्रित के रूप में वो आपके सामने प्रस्तुत होती हैं। जो इस स्क्रीन पे हमने बताया है आपको कि जो मृदा के अकार्बनिक पदार्थ होते हैं वो विच्छेदित होके, विच्छेदित होके जो है कार्बनिक पदार्थों को वायु जल के मिश्रण में मिश्रित होते हैं। फिर उसके बाद उसके मृदा के भौतिक जो गुण होते हैं वो उपयोग में लाए जाते हैं। उसके द्वारा पादप में जो वृद्धि की जाती है वो जो है मृदा के भौतिक गुण के द्वारा संभव हो पाता है।
जो कि आगे चलते हैं, ये गुण पौधों की जड़ों को मृदा में प्रवेश कराने, जल निकास, वातन नमी धारण आदि में सहायक होते हैं। पादप पोषकों की प्राप्ति भी मृदा की भौतिक दशाओं से संबंधित होता है। जो कि छात्रों ये चीज़ आपको पता है कि अगर किसी भी पौधे का अगर ग्रोथ या जर्मिनेशन हो रहा है तो वहाँ पे जो भी उस सरफेस पे जो पाया जाता है आपके पौधों के जड़ों में जो है मृदा का प्रवेश करना, फिर उसका जल निकासी, फिर उसमें जो है क्या कहते हैं वातन नमी का धारण क्षमता, जो कि पूरा उस पौधे के <coughs> डिपेंड करता है, जो कि उसके पादप पोषक तत्वों को भौतिक दशाओं के आधार पे पौधों को प्राप्त कराते हैं। ठीक है छात्रों, आगे चलते हैं। मृदा के भौतिक गुण में जस्ट इसके आगे जो है मृदा आकार, आकृति, विन्यास तथा खनिज के संगठन, कार्बनिक पदार्थ की मात्रा एवं प्रकार, रंध्रों का आयतन एवं रूप तथा किसी निश्चित समय पर उनका हवा में पानी से भरे रहने का तरीका ही निर्भर होते हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर किसी भी मृदा की भौतिक गुण को अगर आप एक समान अनुपात में, एक समान दशा में सुरक्षित अगर रखना चाहते हैं तो उसमें जो है आपको हर जगह जो है उसके आकृति का भी विशेष ख्याल रखना पड़ेगा, फिर उसके आकार का भी विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, फिर उसकी संरचना किस तरीके है वो भी ध्यान में आपको रखना पड़ेगा। अगर उसके तरीके अगर आप उसको ध्यान में रख के जो है अगर उसके भौतिक दशा को सुधार नहीं पा रहे हैं जो है, तो फिर आप किसी भी पादप वृद्धि के लिए या पादप के विकास के लिए जो है आप सही अनुपात में उसे पोषक तत्वों को जो है आप उपलब्ध नहीं करा पाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं छात्रों। <coughs> मृदा के कुछ महत्वपूर्ण भौतिक गुण होते हैं जो हमने आपको सात सब डिवीजन में हमने आपको इस स्क्रीन पे जो है दर्शाया है। जो पहला है मृदा कणाकार, सॉइल टेक्सचर। जो मृदा कणाकार होता है ये एक तरीके से जो है मिट्टी के कणों के बनावट के ऊपर निर्भर होता है। अब वो डिपेंड करता है कि वो बनावट किस अवस्था में किस तरीके से वो आपके सामने प्रस्तुत होता है। ठीक है, वो कलाकार के जो है सब डिवीजन में आता है। दूसरा जो है सॉइल संरचना, जिसे हम Soil Structure बोलते हैं, मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है किसी भी सॉइल का अगर संरचना जो भी उस धरातल पे बनावट के रूप में बना हुआ है या परतों के रूप में बना हुआ है, वो वहाँ के डायग्राम को जो है किस अनुपात में कहाँ पे किस आयतन पे रखना है, वो आपको ये Soil Structure में अध्ययन कराया जाता है, जो कि <coughs> उसको हम आपको <coughs> आगे जो है हम आपको उसके विषय में अध्ययन कराएँगे। तीसरा जो है छात्रों, सॉइल घनत्व, सॉइल डेंसिटी। जो मृदा का घनत्व होता है, जैसा कि पिछले लेक्चर्स में हमने आपको बताया था कि जो मिट्टी के कणों का औसत घनत्व होता है वो जो है वहाँ के जो आयतन होता है उसका क्या घनत्व है, वो आपको इस टॉपिक में समझाया जाता है। ठीक है छात्रों, फिर नेक्स्ट है मृदा सांद्रता, सॉइल पोरो स्पेस। ये जो है छात्रों एक तरीके से अगर देखा जाए मृदा सांद्रता का मूल जो उपयोग या वर्क या काम है वो मिट्टी के अंदर जगह बनाना, स्पेस बनाना। अगर आप किसी भी मृदा में अगर आप पानी का छिड़काव करते हैं या सिंचाई करते हैं या उसमें वायु का प्रवेश होता है या नमी का धारण क्षमता होता है, वो आपके सांद्रता पर निर्भर करता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों, जैसे पहले क्या होता था जो है किसान एक जंगल को हटा के फिर वहाँ पे खेती करता था। खेती करने के बाद जब वो वहाँ पे मिट्टी उपजाऊ कम हो जाती थी तो उस जगह को छोड़ के जो है किसान कहीं दूसरे जंगलों में जाके वहाँ के वनों के काट को जो है वहाँ पे खेती अपना करता था और उसके द्वारा अपना जीवन यापन, अपने परिवार का भरण पोषण करता था जो है। तो ये स्थिति जो आई जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया जो है कि जहाँ पे अगर जल धारण क्षमता या और ज़मीन में जो है स्पेस कम है तो वहाँ पे जो है पादप वृद्धि में बहुत कठिनाई होती है, पौधे अपना पोषक तत्व अच्छी प्रकार से नहीं ले पाते हैं। ठीक है छात्रों, आगे मृदा गाढ़ापन, सॉइल कंस्टिट्यूशन मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है आपके इस भारत में कहीं-कहीं मिट्टी जो है गाढ़ापन में पाया जाता है। जैसा कि अगर देखा जाए जो है तो जो क्या कहते हैं दलदली क्षेत्र होते हैं वहाँ पे इस प्रकार की जो है सॉइल मिलती है। मतलब कहने का अर्थ ये है कि उसमें आपकी जो है जल धारण क्षमता जो पाई जाती है वो बहुत ही कम होती है और वहाँ की मृदा जो है इतनी गाढ़ी होती है जो है कि उसमें वायु का संचार भी ठीक से नहीं हो पाता है और प्रकाश का जो है सही तरीके से समुचित जो है वो मिट्टी नहीं पा पाती है, जिससे उसमें वाष्पीकरण की क्रिया न होने के कारण जो है वो मृदा, मृदा जो है काफ़ी गाढ़ा हो जाता है, जो कि किसी भी फसल उत्पादन के लिए जो है उपयोगी नहीं होता है। ठीक है छात्रों, आगे मृदा रंग, मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि मृदा भी अपना एक रंग धारण करती है जो वहाँ की सॉइल के ऊपर निर्भर है। अगर चट्टानों से जो मृदाएँ टूट के अगर इकट्ठा होती हैं, संघनित होती हैं, तो उसमें छात्रों जो है क्या कहते हैं भूरा रंग आता है। कहीं पे आपकी लाल मृदाएँ आएँगी, कहीं पे आपकी जो है काली मृदाएँ आएँगी, कहीं जो है काली और लाल दोनों मिल के मृदाएँ आएँगी जो है, जिससे आप लेटराइट मृदा बोलते हैं। तो इस प्रकार की जो है मृदा अपना रंग लेती है। ठीक है, आगे चलते हैं। मृदा ताप, सॉइल टेम्परेचर, मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है अगर किसी भी मृदा का अगर उसमें तापमान या टेम्परेचर नहीं है तो उस मृदा में कोई भी क्रिया या प्रतिक्रिया या अपघटन नहीं हो सकता है। ठीक है छात्रों, आगे चलते हैं। <clears throat> मृदा कणाकार, जो मैंने आपको पहली हेडिंग जो मैंने बताया था कि सॉइल टेक्सचर, ठीक है, उसके विषय में हम आपको बता रहे हैं। मृदा कणों के आकार या कणों के व्यास को मृदा कणाकार कहते हैं। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है किसी भी मृदा का वहां के कणों को जो है आप किस व्यास में और किस आकार में रखते हैं उसी को मृदा कणाकार कहते हैं, जो कि मृदा का निर्माण बालू, सिल्ट एवं क्ले के कणों से होता है, जिससे एक निश्चित गुणों वाली मृदा बनती है तथा मृदा कणों का आपेक्षिक आकार मृदा कणाकार में व्यक्त किया जाता है। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि जो मृदा का टेक्सचर होता है वो डिपेंड करता है वहाँ के जो है बालू, सिल्ट, क्ले, के कणों से जो मृदा का निर्माण होता है उसी को मृदा कणाकार कहते हैं। ठीक है छात्रों, आगे चलते हैं। कंपोजिशन ऑफ टेक्सचर, कणाकार की संगठन। इस प्रकार अगर मृदा वर्ग के कण बालू और सिल्ट क्ले के अनुपात के आधार पर मृदा का एक नाम दिया जाता है जो उसके कणाकार संगठन को प्रदर्शित करता है। इस प्र, इस आधार पर मृदाएं विभिन्न कणाकार वर्गों बलुई मृदा, क्ले मृदा, लोमी मृदा आदि में वर्गीकृत किया जाता है, जिसके द्वारा मृदा कणाकार का नामकरण किया जाता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों कि अगर मृदा का संगठन अगर कहीं किया जाता है जो है, तो वहाँ की जो मृदा होती है वो ज़्यादातर अनुपात के आधार पर ही किया जाता है, जो कि आपके क्ले मृदा, बलुई मृदा, फिर लोमी मृदा जो है, इसके द्वारा जो है आप किसी भी मृदा का टेक्सचर, संरचना या कणाकार को जो है आप दर्शाया जा सकता है। आगे यह हमने जो है छात्रों एक सारणी आपको मैंने बताया है कि उसमें सैंडी जो है कितना है, लोम कितना है, क्ले कितना है, उसका जो मानक होता है औसतन, वो हमने इसमें परसेंटेज में हमने आपको बतलाया है। ठीक है, जैसे सैंडी जो है बालू की जो परसेंटेज मात्रा होती है वो 80 से 100 होती है, सील्ट की मात्रा होती है 0 से 20 होता है, फिर उसके बाद जो है क्ले की मात्रा जो होती है वो 0 से 20 होता है, 20% होता है। फिर उसके बाद सेकंड छात्रों जो है ये लोम है, लोम जो है, लोम में जो पाया जाता है बालू का जो है वो 30 से 50% पाया जाता है। फिर उसके बाद सील्ट जो है 30 से 50, जो कि ये दोनों समान तौर से लोम में, लोम मृदा में जो है समान हो, अनुपात होते हैं, क्योंकि इसके द्वारा जो है किसी भी मृदा को जो है कितना भुरभुरा, कितना परसेंटेज उसमें अनुपात बराबर पाया जाता है। इसमें जो अंतर होता है वो क्ले का होता है, जो 0 से 20% होता है। फिर उसके बाद क्ले आता है, क्ले में जो है बालू की मात्रा 0 से 50, फिर सिल्ट का जो है 0 से 50, फिर क्ले का जो है 30 से 100% तक छात्रों इसमें परसेंटेज होता है, जो कि एक मृदा कणाकार को या बनाने में महत्वपूर्ण अपना योगदान अदा करता है। और उसके बाद <clears throat> ये छात्रों जो है इसके जो पार्ट्स हैं, जो मैंने आपको इसके अंदर बताया कि सॉइल संरचना, सॉइल गाढ़ापन, सॉइल कलर्स, सॉइल टेम्परेचर, इसके विषय में छात्रों हम आपको आगे चल के अध्ययन करवाएंगे। तो सभी छात्रों को नमस्कार, धन्यवाद। जो है आप सभी छात्र जो है आरबीएस डिग्री कॉलेज मेजा खास की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके अपना अध्ययन कर सकते हैं। सभी छात्रों को धन्यवाद।